सब्सक्राइब कीज़े आवाज नाशनल न्यूज और बेल आइकन दबना बिल्कूल भी ना भूलिए ताकि हमारे न्यूज अपडेट सबसे पहले आपको मिले पाकिस्तान का फर्जी आरोप प्रदानमद इम्रान खान ने संसद में कहा कि स्टॉक एक्स्चेंज पर हुई आतंग की हमले में भारत की भूमी का थी हालकि हमले में जिम्मेदार बलूचिस्तान आर्मी ने ली थी हमले के लिए एक गाड़ी में चार आतंगी आये थे उनके पास भारी मात्रा में विस्पोटक और 47 राइफल बरामत की गई थी पिछले साल कराची में चिनी दुदावास पर हुए हमले में भी इनों ने जिम्मेदारी ली थी इस हमले में भी इसी तरह की गाड़ी का इस्तिमाल किया गया था पूरी दुनिया में करोना वायरस के संकर से जूज रही है इस महामारी के खिलाव जारी लड़ाई में डॉक्टरों से लेकर तमाम स्वास्त कर्मी या फ्रंट लाइन योद्धा की भूमी का निबा रहे है करोना संकर के बीच आज देश भर में डॉक्टर्स डे मना जा रहा है इस मौके पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वास्त कर्मियों को सलाम किया है पीएम मोदी ने ट्वीटर पर एक वीडियो शेयर किया है करोना के खिलाव भारत में जो स्वास्त कर्मी जंग लड़ रहे है देश उन्हें सलाम करता है योग गुरु बाबर रामदेव ने पतंजली के कोरोनील दवा पर हुए विबात को लेकर सपाई दी उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस कर कहा कि करोना की इलाज के लिए पतंजली की कोरोनील और श्वास्री ये दवा पर कोई कारोनी प्रतिबंद नहीं है आज से हमारी कोरोनील कीट देश भर उपलब की जाएगी रामदे बाबा ने कहा है कि आईउच मंत्राले ने सिफ इतना कहा है कि आप क्योर शब इस्तमाल मत की जीत तो हमने कहा ठीक है इसे कोवीड क्योर नहीं कहकर कोवीड मैनेजमेंट कहलेंगी पिना सबसेटी वाले रसोई गैस सिलेंडर के किमज एक जुलाई से मामुली तौड पर बढ़तरी की गई है बढ़ते हुए बिजली बिल को लेकर बॉलिवुड हस्तियों ने आबाज उठाई सीएम उद्दव ठाकरे ने दिया आश्वासन माहराष्ट्र मुख्यमंत्री ने कहा है कि बिजली की बिलों के सम्मदित उपभोगता शिकायतों की बढ़ती संख्या का जाइजा लेते हुए माहराष्ट्र विद्यो तियमांक आयोक्त ने बिजली कमपनियों को अपने बिरिंग प्रक्रियाओं में पारदर्शिकता दिखाने और उपभोगता की शिकायतों का तुरंत निवारं करने का निर्देश दिया है अनलोग टू में महराष्ट्र में एक जुलाई से राज्य परिवाहन की बसो अटरिक्षा टैक्सी से सारवजनिक परिवाहन की फिर एक बार शुरू हो सकने की उम्मीद है सरकार इसके जरीए तमाम लोगों को एक शहर से दुसरे शहर बेजने की सहलियत दे सकती है जो रोजगार के लिए एक शहर से दुसरे शहर जाना चाहते है करोना के कारण नहीं होगा दईहंडी उत्सव मटकी फोड़ने नहीं आएंगे गोविदा कई दईहंडी समन्वर्ग समीती ने यह निर्नाई लिया है कि करोना वाइरस के बढ़ते प्रकुप के कारण इस साल मटकी नहीं लगाएंगे हाला कि पुलिस ने श्रीकृष्ण जन्मोस्व को सरल तरीके से मनाने का निर्देशन किया है शेखर सुमन और प्रडूसर संदीप सिंग पर सुषान सिंग राशपूत के परिवार ने आरोप लगाया है कि राजनिती के लिए सुषान सिंग के मौत का इस्तमाल किया जा रहा है शेखर सुमन और खूत को सुशान सींग का दोस्ट बनाने वाले प्रडूसर संदीप सिंग ने कल राष्ट्यर जनता दल के बैनर के तले तेजस्वी यादव की मौझुदगी में सुशान सींग के मौत को लेकर एक प्रेस कॉनफरेंस रखी थी इसके तुरंद बाद शेखर सुमन ने राष्ट्यर जनता दल पार्टी की सदस्रता भी स्विकारी थी भारत में करोना के मामलों में लगातार इजाफा हो रहा है बीदे 24 गंटे में देश में 18,673 ने पॉजिटिव केसे सामने आ है वही इस मामारी से पासुष साथ लोगों की जान गई है एक दिन में करोना से मरने वाले यह सरवादी संख्या बताई जाती है और राउंडर रविंद्र जड़ेजा को 21 सदसी के भारतिय टीम का सबसे मोल्यवां की लाड़ी गोशित किया गया है विजडर ने गेन बले और फिल्डिंग में युगदान की वज़र से यह स्थान दिया है विजडर ने क्रिक्वीज का अकलन चुनते हुए 30 खिलाडियों की लिज़ जारी की है जिसमें जड़ेजा कूल मिलाकर दूसर स्थान पर है पहला स्थान मुथाया मुर्ली धरन को दिया गया है